ये है लक्ष्मी मीडिया वेंचर्स और आप देख रहे हैं Voice TV खबर सबसे तेज।
नमस्कार, मैं हूं आपके साथ कोमल गुप्ता, Voice TV पर आपका स्वागत है।
चार महीने की अपनी गर्भवती पत्नी और डेढ़ साल की बच्ची के साथ गुड़गांव से अमेठी जा रहा रिक्शा चलाकर सरजू नामक व्यक्ति, अभी तक नहीं मिली कोई सरकारी मदद। जी हां, उत्तर प्रदेश सरकार लाख दावे करे कि वह मजदूरों के लिए बसों की व्यवस्था कर रही है, लेकिन आज भी जमीनी हकीकत देखी जाए तो मजदूर रिक्शे से और पैदल अपने घर पर जाने के लिए मजबूर हैं। ऐसा ही नजारा आज फिरोजाबाद के नए बाईपास पर देखने को मिला, जहां एक सरजू नाम का व्यक्ति अपनी पत्नी अनीता और डेढ़ साल की बच्ची रिया के साथ कड़ी धूप में रिक्शा चलाकर गुड़गांव से अमेठी जा रहा था। जब हमने सरजू प्रसाद से बात की तो उसका कहना था कि वह 2007 से गुड़गांव लक्ष्मण विहार गली नंबर 18 में रह रहा था और वहां रिक्शा चलाता था, लेकिन लॉकडाउन के लगातार बढ़ने की वजह से अब वह भुखमरी की कगार पर आ गया है। सरजू रिक्शा चलाकर अपने परिवार का पेट भरता था, लेकिन अब वह रोजगार नहीं है तो वह अपने घर के लिए निकल पड़ा है। सरजू ने सरकार की मदद के लिए हेल्पलाइन नंबर पर भी कॉल की, लेकिन उसे कहीं से भी सही जवाब नहीं मिला। आखिर वह हार चुका था और अपना रिक्शा लेकर ही अपनी चार महीने की गर्भवती पत्नी अनीता और अपने डेढ़ साल की बच्ची को लेकर रिक्शे से ही गुड़गांव से अमेठी के लिए निकल पड़ा। रास्ते में कुछ जगह तो उसे ऐसी मिली जहां पीने का पानी तक उसे नसीब नहीं हुआ, लेकिन इस तरह गर्भवती महिला को इस भीषण गर्मी में लेकर जाना, यह एक मजदूर वर्ग के व्यक्ति के लिए इससे जायद दुख की क्या बात है और क्या बात यह हो सकती है। वहीं सरजू रास्ते में अपनी मासूम बच्ची को कड़ी धूप में दूध की बोतल में दूध बनाकर भी पिला रहा था कि उसे भूख से कोई दिक्कत ना हो। इस तरह इन बेबस मजदूरों का आना कहीं ना कहीं सरकार द्वारा की गई बातें और उनकी चलाई हुई बसों पर और उनके आदेश का पालन न करने वाले अधिकारियों पर सवाल खड़ा करता है कि यह है सरकार की व्यवस्था। गुड़गांव से 210 किलोमीटर का सफर करने वाला सरजू, किसी ने इसकी अभी तक कोई मदद नहीं की, उसे बस द्वारा उसके गांव पहुंचाया जाए। सरजू का यह भी कहना है कि उसका रिक्शा भी बस में रखकर चला जाए तो उसकी रोजी रोटी कमाने के भी रास्ते फिर से खुल जाए।
सर वहाँ मैं पंद्रह तारीख को सुबह चार बजे निकला हूँ सर।
तो सरकार कह रही कि हम मजदूरों की मदद कर रहे हैं, उन्हें भिजवाने की व्यवस्था कर रहे हैं, तो कभी आपने यहाँ किसी पे फोन किया या मदद मांगी थी?
सर कॉल भी किया, गृह मंत्री को कॉल भी किया, फिर ताऊ देवीलाल स्टेडियम में भी रोका, वहाँ पे सात दिन तक थे, थे वहाँ पे बस की कोई सेवा नहीं सर।
फिर सर वहाँ से मैं चल दिया। आने आने के बाद में सर मैं परवल आ गया, UP बॉर्डर आ गया सर। वहाँ आने के बाद में सर ट्रक वाले ने पैंतीस सौ रुपये मेरे को मांगा कानपुर तक का सर। और मेरे पास सर गरीब आदमी मेरे पास पैंतीस सौ रुपये नहीं थे सर। इसीलिए सर मैं रिक्शे से सोचा जाने के लिए।
बता रहे थे पत्नी तुम्हारी जो प्रेग्नेंट है
सर चार महीने के मेरे पत्नी के पेट में बच्चा सर।
इस भीषण गर्मी में आ रहे हो दिक्कत नहीं हो रही?
सर दिक्कत हो रही सर, क्या क्या करे सर, मजबूरी है सर। कमरे में भी मरना, रोड पे भी मरना, मरना जरूरी है। और लॉकडाउन जो होता है सर ये गरीबों के लिए होता है, अमीरों के लिए कुछ नहीं होता सर। अमीर तो ऑनलाइन मंगा लिया, कैसे भी मंगा लिया, उनका चलता रहता है।
कुछ कहना चाहेंगे सरकार से?
सरकार से यही कहना चाहते हैं सर, सबके लिए एक बराबर देखा जाए सर। सर हम भी किसी के बेटे हैं और वो भी जो बड़े आदमी वो भी किसी के बेटे हैं सर।
कितना सफ़र तय कर चुके हैं आप फिरोजाबाद में?
सर 210 किलोमीटर करीब सर मैं अपने अंदाज से मैंने कवर कर दिया सर।
और कितना किलोमीटर और जाना है अभी आपको?
सर अभी सर 400 किलोमीटर मुझे और जाना है।
अमेठी?
जी सर।